हम बार बार कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वापस से प्रधानमंत्री बन रहे हैं, ये देश में बड़ा मैंडेट है, इतनी बड़ी आबादी को दोबारा उनको मैंडेट मिलना, हम सबकी तारीफ कर रहे हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि हम इस मंच पे आपको भाषण देने के लिए बुला रहे हैं। दूसरी बड़ी बात है कि सुनिए, दूसरी बात सुनिए, आपकी बात सुनी थी, सुनिए।
मैंने भाषण नहीं दिया नागर साहब, मैंने भाषण नहीं दिया, मैंने उनके प्रश्न का उत्तर दिया है।
दूसरी बात है कि इतने बड़े मैंडेट में Rahul Gandhi, अखिलेश यादव, लालू प्रसाद, ममता बनर्जी, आप जाइए राज्यवार देखिए, आपको हर जगह नजर आएगा कि बहुत सारी जगह, चाहे उत्तर में हो, चाहे दक्षिण में हो, चाहे नॉर्थ ईस्ट में हो, जनता ने भाजपा को भी नकारा है कई जगह। और अगर आप इसको स्वीकारेंगे तो आप अपनी गलती सुधार कर बेहतर कर पाएंगे। हरियाणा में पांच और पांच हो गया है बराबर, हरियाणा में चुनाव सिर पर खड़ा है, इसलिए चिल्लाइए मत, सार्थक चर्चा करिए, भारतीय जनता पार्टी अपनी गलती सुधारे।
ठीक है, इसका जवाब इसका जवाब जॉली जी देंगे ना, जॉली जी दीजिए, इनसे जुड़ा है तो इस जवाब देने दीजिए, फिर आ जाए
देखिए, हर हर चुनावों
अयोध्या का प्लीज।
हर चुनावों के नतीजों के बाद हम लोगों को इंट्रोस्पेक्शन करने की भी आवश्यकता रहती है। जहाँ जहाँ पर भी हमारी performance up to the mark नहीं रही, हम उन कमियों को और उन अच्छाइयों के ऊपर भी ज़रूर आत्मचिंतन करेंगे। लेकिन एक बात आप सबको माननी पड़ेगी, जिन झूठे नैरेटिव्स को लेकर, जिन भ्रामक बातों को उठाकर ऑपोजिशन ने आम आदमी भारत के नागरिक के मन में संशय और अविश्वास की भावना व्यक्त की, किसान किसान आंदोलन के ऊपर, आरक्षण
जॉली साहब, जॉली साहब, जॉली साहब,
आ, कुछ आंकड़े
के मुद्दे के
जॉली
कुछ आंकड़े
ऊपर।
साहब, उन तमाम उन तमाम नैरेटिव को प्रधानमंत्री मोदी ने हर एक मंच से काउंटर किया है।
यहाँ पर let's let's have कुछ आंकड़े यहाँ पे।
अगर प्रधानमंत्री मोदी की कन्विंसिंग पावर को आप क्वेश्चन करते हैं तो फिर आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि विपक्ष ने चाहे जो नैरेटिव सेट किया हो, आप ये भी जानते हैं कि जब प्रधानमंत्री किसी मंच
मैं
Well said Purnima, very well said.
से बोलते हैं तो हर कोई सुनता है, और अगर विपक्ष ने नैरेटिव बनाया तो प्रधानमंत्री ने उसको खंडित करने की हर एक मुमकिन कोशिश की, क्या वो नहीं कर पाए? आप ये कह रहे हैं?
देखिए देखिए मेरा ये मानना है, जब ऑपोजिशन हिंदुस्तान की चुनाव प्रणाली के बाद बारे में हिंदुस्तान के इलेक्शन कमीशन को ईवीएम्स की सार्थकता के बारे में एक बार नहीं बार बार
पूर्णिमा मैं उत्तर दूंगा।
हम्म,
उनके ऊपर संदेह उत्पन्न करे, जब एक झूठ दस बार बोला जाता है।
Vijay ji Vijay ji Vijay ji please let us
Purnima
Sir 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 please let me let let me
let us get let us get some let us get some
मुझे लग रहा है
complete let
information
बयान बदल
me
in
गए, पहले ये बातें विपक्ष करता
complete.
let us let us get some information in.
था, अब बीजेपी करने लग गई है।
अगर दस बार झूठ बोलेंगे तो लोग उसके ऊपर विश्वास कर लेते हैं।
Purnima, कुछ नए ग्राफिक्स अभी आए हैं, please let's talk about.
ठीक है, एक एक
Vijay ji Vijay ji we are getting we are getting
This is what I am trying to stress upon.
जी बिल्कुल बिल्कुल।
some graphics which will give us a better talking point.
ठीक है,
आइए उधर चलते हैं, चलिए प्लीज।
अजय जी, मैं इनकी बात से विश्वास रखता हूँ।
एक मिनट सर, एक मिनट सर। पूर्णिमा, अभी जो सबसे एक अच्छी चीज जो अभी आप सामने अपने स्क्रीन पर देखेंगे वो है कि इंडिया गठबंधन के फेवर में सात परसेंट का स्विंग है दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले।
जब आप एन डी ए गठबंधन की तरफ देखते हैं तो एन डी ए गठबंधन के खिलाफ दो परसेंट का स्विंग दिखाई दे रहा है पूरे देश भर में। ये बहुत बड़े आंकड़े हैं। इसके साथ साथ हम बीजेपी और कांग्रेस के स्विंग्स की चर्चा भी अभी करेंगे। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ पॉइंट सेवन परसेंट का स्विंग जाता हुआ दिखाई दिया है, जबकि कांग्रेस के समर्थन में दो पॉइंट नाइन थ्री परसेंट का स्विंग है। जाहिर सी बात है, ये तीन परसेंट के आसपास का स्विंग कांग्रेस के कन्वर्टिबिलिटी रेशियो को अगर आप देखें तो बावन सीट से सौ सीट के पास पहुंचा देती है। और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हालांकि ओनली पॉइंट सेवन परसेंट का स्विंग है जो खिलाफ में है, तीन सौ तीन से दो सौ चालीस पहुंचा रहा है।
खिलाफ में है,
तो अगर आप स्विंग के आधार पर देखें तो भारतीय जनता पार्टी का एक minor loss in swing impact बहुत कर रहा है, जहां पर भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले कांग्रेस को जो स्विंग मिला, उनकी सीट कन्वर्टेबिलिटी उनके बेस के हिसाब से बहुत अच्छी है।
इनके लिए बड़ा प्लस।
अगर आप परफॉर्मेंस इस आधार पर देखें, आप किसी भी बेस के आधार पर परफॉर्मेंस देखेंगे, बावन सीट से सौ सीट पहुंचना ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का इजाफा, और इसमें सिर्फ तीन परसेंट का स्विंग काम आता है, लेकिन पॉइंट सेवन परसेंट का स्विंग खिलाफ सौ सीट निकाल ले जाता है, साठ सीट निकाल ले जाता है।
कितना नुकसान होता है। अगर मैं अगर मैं इसको अगर मैं इसको अगर मैं इसको बहुत अगर मैं इसको बहुत लेमैन सी लैंग्वेज में कहूं, अजय जी आप ही के साथ शुरुआत करते हैं, फिर अदिति और अजय जी इस पर आपसे भी मैं जवाब लूंगी।
It's it's a huge figure. Let's discuss this.
अगर इसको लेमैन भाषा में समझूं तो विपक्ष ने बहुत कुछ अच्छा नहीं किया।
नहीं पूर्णिमा, हाँ,
कहने का मतलब यह है कि सरकार ने, अभी जो मौजूदा सरकार थी, उस सरकार ने कुछ खामियों की वजह से जो लॉस देखा, उसने विपक्ष को बहुत कुछ किए बगैर बड़ा फायदा दे दिया।
अगर इसको बहुत सिंपलिस्टिक टर्म में कहें, ये आंकड़े मैं इसलिए अभी सामने रख रहा था, विजय जौली साहब नैरेटिव की बात कर रहे थे।
हाँ जी,
जिस नैरेटिव को लेकर हम ये सारी चर्चा कर रहे हैं, उसी नैरेटिव का ये प्रमाण है।
पार्ट
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ इंडिया गठबंधन ने जिन बातों को प्रचारित किया, उसकी स्वीकार्यता ये रही कि कांग्रेस में लोगों का विश्वास एक सर्टन स्टेज तक बढ़ा।
बढ़
देखिए, इसमें हमें इस बात को मानना पड़ेगा, पॉलिटिकल पार्टीज चाहे कोई भी हो, अपना अपना नैरेटिव, अपनी अपनी कहानी कहते हैं, लेकिन उस कहानी पर कौन कितना भरोसा करता है। लोगों ने अपना भरोसा कांग्रेस पार्टी के कहने पर दिखाया। नाराजगी अगर देखी जाए बीजेपी से बहुत ज्यादा नहीं है, नाराजगी बीजेपी से बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन बीजेपी से उम्मीदें ज्यादा थीं, उम्मीदें पूरी नहीं हुई।
पॉइंट सेवन हम्म
इस उम्मीदों को पूरा नहीं होने का जो गैप है, इसको कांग्रेस ने फिल किया।
वो उधर हम्म
एक एक लाइन में सिर्फ
और इस गैप के हिसाब से कांग्रेस को तो बेनिफिट मिला, लेकिन बीजेपी का लॉस नुकसान बड़ा हुआ।
जी, नुकसान बड़ा हुआ, नुकसान बहुत बड़ा हुआ।
एक
और अगर ये
हाँ
लाइन में इसमें ये बोलना चाहूंगी,
सोच लीजिए कि डेढ़ परसेंट के आसपास का स्विंग होता है या दो परसेंट, जो कि हम बेसिकली सिफोलॉजी के एनालिटिक्स में बेसिक मानते हैं, दो परसेंट का स्विंग, दो percent का Swing अगर होता तो भारतीय जनता पार्टी आज डेढ़ सौ सीट पर खड़ी होती।
हाँ, ओ one can only imagine. हाँ, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली।
तो ये आप देखिए, जनता ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी को नकारा नहीं, लेकिन दूसरे तरफ के नैरेटिव को स्वीकारा।
हम्म,
बाई किया।
स्वीकारा।
ये कहानी है।
और जब चुनाव के नतीजों वाले दिन जब कोई हारता है या जीतता है तो एक बात कहता है कि हमें जनता का मैंडेट मंजूर है।
हम्म
अब आप आज ही के दिन ये कहें कि विपक्ष ने दस बार झूठ बोला और जनता ने मान लिया, तो आप विपक्ष पे सवाल नहीं उठा रहे हैं, आप सवाल उठा रहे हैं जनता के विवेक पे। वही जनता जो जनार्दन है, वही जनता जिनके लिए आप नॉर्मली पब्लिक बाइट में ये कहते हैं कि जनता का मैंडेट स्वीकार है। तो ये सवाल कि जनता विपक्ष ने झूठ बोला, आप ये कह रहे हैं कि जनता बेवकूफ है, उसने गलत आदमी पर विश्वास किया।
हम्म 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 हाँ बोलो।
अदिति अदिति इसमें एक बात और ऐड कर रहा हूँ, इसमें एक बात और ऐड कर रहा हूँ। एक तो जनता के विवेक की, एक जनता के विवेक की बात हो गई।
हाँ बस बस आ गई आ गई जोशी जी, आ गई आ गई। हाँ
दूसरी, जॉली साहब का मैं सम्मान करता हूँ, इन्होंने कहा कि हमारे प्रधानमंत्री उनको घेर लिया गया।
हम्म,
क्या हमारे प्रधानमंत्री इतने सक्षम नहीं है? आप तो कहते हैं कि एक सौ पे भारी, देश पे भारी। नहीं नहीं मैं नहीं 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 मैं मैं पूर्णिमा, तुम बुद्धिजीवी हो, तुम बुद्धिजीवी।
अब आप मेरी लाइन बोरो मत करिए, अब आप मेरी लाइन बोरो मत करिए, आप कुछ नया बताइए, आप कुछ नया बताइए। देखिए साहब, देखिए साहब, ये तो ये तो बहुत क्लियर है ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि कि पॉलिटिक्स हमेशा नैरेटिव का एक बड़ा खेल होता है।
अच्छा, उम्मीद ज्यादा थी जी, बड़ा गेम।
आप जनता के सामने क्या परोसते हैं उसमें से कुछ आपकी बात को रिजेक्ट कर देते हैं, कुछ उस बात को अपना लेते हैं। अब ज्यादा ने आपके उस नैरेटिव को अपना लिया तो नुकसान हुआ ना।
पूर्णिमा पूर्णिमा बताऊं,
अब वो सही है या नहीं वो
और वैसे भी आपके
वो वो जनता ने,
अलग चर्चा का विषय है।
पास कोई एक आदमी नहीं था, कोई अकेली एक पार्टी या उस पार्टी का अकेला एक नेता नहीं
लेकिन
हाँ
था जो अकेले नरेंद्र मोदी का सामना कर सके, इसलिए आपको इकट्ठा होना पड़ा।
हाँ हाँ, ठीक है ठीक
बिल्कुल
इसलिए आप उनकी पॉपुलैरिटी पर
है, जल्दी से,
नहीं नहीं
सवाल मत कीजिए।
ठीक है जल्दी से अजय जी ब्रेक, अजय जी एक ब्रेक के लिए जाना है मुझे।
एन डी ए पे एन डी ए पे कितने गठबंधन है, एन डी ए में कितने दल हैं
अजय जी,
सर, सबसे बड़ी पार्टी देखिए आप, आप अकेले अकेले
उन, उनके पास? नहीं नहीं उनके पास सबसे ज्यादा दल हैं।
अच्छा अजय जी ब्रेक के बाद इसको पूरा कीजिएगा ना, ब्रेक के बाद इसको पूरा कीजिएगा।
Rahul Gandhi नहीं कर सकते थे उनका सामना।
भुवन भास्कर जी तीस सेकंड आपको देते हो, फिर मैं ब्रेक पर जाऊं।
देखिए, आपने जो अयोध्या हारे हैं उनसे तो कारण पूछा, लेकिन जो अयोध्या वासियों ने जिनको मैंडेट दिया है उनसे हार का कारण, जीत का कारण नहीं पूछा।
हाँ।
मैं आपको बताना चाहता हूं, अयोध्या में जो हार हुई है वो एक नैरेटिव के कारण हुई है, जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने दिया उसको अयोध्या वासियों ने दिल से ले लिया और वो नैरेटिव ये देने का काम करा, उन्होंने कहने का काम करा कि अगर विपक्ष आ गया तो अयोध्या के मंदिर पे बुलडोजर चल जाएगा। क्या क्या किसी देश में किसी की हिम्मत है जो बुलडोजर चला पाए राम मंदिर पे?
ना ना, कहा यह गया कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो राम मंदिर पर जो फैसला आया उसको पलट देगी।
पलट दे।
दोनों ना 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 सर देखिए, मैं ये कह रही हूं कि शब्दों को नहीं नहीं शब्दों को मरोड़िए मत, शब्दों को इसलिए मत मरोड़िए क्योंकि ये कई लोगों की भावनाओं को आहत कर सकता है, कई लोगों की भावनाओं को आहत कर सकता है, इसीलिए नहीं नहीं सर, आप गलत बोलेंगे तो थोड़ी मैं आपको ये मंच दूं।
बुलडोजर चलने की भी बात आई। अब अब मैं भी अब अब, अब थोड़ा मुझे कंप्लीट करने दीजिए मैडम। अब जवाब अब मैं आपको अब मेरे को बोलने दीजिएगा, ऐसे नहीं भाई मेरे अब वो आप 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 आप, आप मेरे को कंप्लीट नहीं करने देंगे। आप मुझे कंप्लीट तो करने दो, let me
नहीं नहीं, आप गलत मत बोलिए, आप जो exact है वो बोलिए,
Shah बानो के Case की
complete madam.
जो
तरह।
मैं आपको बताना चाहता हूँ, वहाँ के लोगों ने इस बात का जवाब देने का काम करा अयोध्या वासियों ने, जो एक प्रधानमंत्री होके उन्होंने अयोध्या के ऊपर जो बात कही।
एग्जैक्ट है आप वो बोलिए। हाँ, ब्रेक पर जाना है सर, उसके बाद।